अगर मैं आप लोग को बोलूं शायद फ्यूचर में सिम कार्ड्स टोटली खत्म हो जाएं और आप लोगों को सिर्फ eSIM देखने को मिले तो क्या आप लोगों को कैसा लगेगा? यार ये चीज बिल्कुल हो सकती है। वेल, एक प्रेडिक्शन की जा रही है कि 2030 तक 75% डिवाइसेस ग्लोबली eSIM के साथ होंगे, यानी कि ऑलमोस्ट 6.7 बिलियन डिवाइसेस में eSIM चलेगी। और हाँ, अगर आप लोगों को लग रहा है कि eSIM सिर्फ मोबाइल फोन तक लिमिटेड है, बोल देना चाहूंगा 2025 के समय में आप बिल्कुल गलत हो। eSIM आप यूज भी कर रहे हो अगर आपको शायद आइडिया भी नहीं होगा। सबसे पहले eSIM हाँ मानता हूँ मोबाइल फोन में लगती है, लेकिन इसके अलावा बाकी जगह भी है, जैसे कि ऑलरेडी smartwatches कंपैटिबल आ चुकी है जिसके अंदर eSIM की टेक्नोलॉजी है, यानी कि आपके मोबाइल फोन में जो SIM card चल रहा है, जो नंबर चल रहा है, उसी का ही eSIM बन गया। आपको ये चीज आपको देखने को मिलती है आपकी वॉच के अंदर, जिसके अंदर अगर आपका मोबाइल फोन अगर घर में छूट जाए तब भी आप वॉच के सारे कॉल्स ले सकते हो, मैसेज कर सकते हो और इंटरनेट को यूज कर सकते हो, क्योंकि eSIM है वही डेटा यूज करेगी जो आपका मोबाइल फोन यहाँ यूज करता है, दो भी अगर दोनों अलग अलग जगह पर हो तब भी। और तो और सिर्फ कहानी यहाँ तक नहीं है, जितने भी आईओटी डिवाइसेस आ रहे हैं धीरे धीरे उनके अंदर भी eSIM का ऑप्शन आ रहा है। और हाँ, अगर बात करो व्हीकल्स के अंदर, यानी कि four wheelers and two wheelers, यार इनमें भी eSIM आ चुकी है। जितने भी कार्स आज के समय में कनेक्टेड कार्स आ रही हैं, कईयों के अंदर आपको एक eSIM देखने को मिलता है। और हाँ, जितने भी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आ रहे हैं मार्केट में, चाहे फोर व्हीलर ले ले, टू व्हीलर ले ले, इनके अंदर भी eSIM का ऑप्शन आता है। लेकिन eSIM के ऊपर इतना ज्यादा क्यों जाया जा रहा है? देखो सिंपल सी बात है कि eSIM के अंदर वो वाली प्रॉब्लम नहीं होती जो physical SIM card के साथ होती है, क्योंकि अगर physical SIM card अगर होगा तो यहाँ पे वो डैमेज हो सकता है या कोई उसको चुरा के उस SIM card को अलग जगह भी यूज कर सकता है। इस तरीके की नॉर्मल चीज आती है। लेकिन eSIM के साथ एक सेफ और सिक्योर रहता है कि यार आप SIM card को कॉपी नहीं कर सकते, चोरी नहीं कर सकते, जिस वजह से इसको सेफ और सिक्योर माना जाता है। और हाँ, इसकी connectivity भी कई जगह आपको देखने को मिलती है। और हाँ, eSIM का एक बेटर ऑप्शन ये भी रहता है कि आपको अगर SIM card अगर स्वैप करना है तो आपको बाहर बाहर कंपनी के स्टोर पे जाने की जरूरत नहीं है, आप अगर चाहे घर बैठे बैठे eSIM को यहाँ पे चेंज कर सकते हो। और ये कुछ कन्वीनियंस वाली चीजें थी, क्योंकि एक्स्ट्रा सेफ्टी देती है, security देती है, जिस वजह से लोग eSIM के ऊपर जाते हैं। और इसी वजह से ग्लोबल लेवल पर धीरे धीरे ट्रेंड आ रहा है जिसके अंदर कंपनीज अब धीरे धीरे eSIM only options निकालना शुरू कर दिया। अगर बात करें तो eSIM वाली जो टेक्नोलॉजी रहती है धीरे धीरे पॉपुलर करी थी आपकी अमेरिकन कंपनीज ने, जैसे कि आपकी Google हो गई या Apple हो गया, क्योंकि वहां पे eSIM का कल्चर आ गया था। इंडिया में भी eSIM यहाँ पे शुरू हो गई थी, जैसे ही iPhone देखने को मिलने लगे, और उसके अंदर भी eSIM को पहली बार अगर कोई करवाने जाएगा ना eSIM तो उसे इजीली हो जाएगा। मतलब सबसे पहले तो कई सारे लोगों को शुरुआत में दिक्कत आती है, लेकिन प्रोसेस थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स लग सकता है, लेकिन काफी ईजी है। अगर आप घर पे अगर आपको नॉर्मल सिम को अगर eSIM में अगर कन्वर्ट करना है तो बहुत आसानी से आप कर सकते हो, लेकिन अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो स्टोर में जाकर हाल ये चीज हो जाती है। इसके साथ मैंने ये भी बात ऑब्जर्व करी कि eSIM के साथ एक इंटरेस्टिंग चीज ये कि कंपनी अब धीरे धीरे eSIM only मॉडल्स पर जाना फोकस करना शुरू कर दिया, फॉर एग्जाम्पल iPhone एयर पहला ऐसा iphone होता है जो ग्लोबल लेवल पे eSIM-only ऑप्शन के साथ आ रहा है। पहले eSIM-only ऑप्शन जो रहते थे कई बार आपके यूएस तक ही लिमिटेड रहते थे, लेकिन अब इंडिया और ग्लोबल लेवल पर अगर वो eSIM को प्रमोट कर रहा है, ग्लोबल लेवल पर चीजें ले जा रहा है, तो Apple भी देखा है तो इस बात को लेकर सीरियस है। वो भी ये चाहता है कि फ्यूचर पोर्टलेस फोन्स का हो, फ्यूचर में आपको कोई भी SIM card स्लॉट देखने को नहीं मिले, लोग eSIM को ही यूज करें। वेल, ये एक ऐसा मैसेज आता है जिससे मेरे को लगता है कि बाकी जितनी भी कंपनीज है इस चीज को यहाँ पे फॉलो करेंगे। हालांकि इस चीज में छोटा सा कैच है, ग्लोबल लेवल पे तो eSIM ले जाता है, लेकिन एक ऐसी कंट्री जहां पर eSIM को लेके काफी ज्यादा रिस्ट्रिक्शंस है और वो है चाइना। चाइना के अंदर eSIM को लेकर काफी ज्यादा रिस्ट्रिक्शंस हैं, इस वजह से iphone वगैरह की सेल्स इंपैक्ट करेंगी। और इवन एक जमाने में Apple ने कस्टमाइज्ड डुअल सिम iphone बनाया था चाइनीज मार्केट के लिए, जहां पे डुअल सिम को यूज किया जा सके, क्योंकि कई जगहों पे एक नॉर्मल सिम और एक eSIM तो लगे जा सकते, लेकिन चाइना थोड़ा सा ट्रिकी मार्केट है। और इसी का इंपैक्ट ये हो सकता है कि शायद चाइनीज कंपनीज जो है वो अपने फोन में थोड़ा सा eSIM यहाँ पे अवॉइड करें। और सैड रियलिटी मार्केट की है कि आज भी जो मार्केट है ऑलमोस्ट 80% वो चाइनीज कंपनीज डोमिनेट करती है, तो हाँ चाइनीज कंपनीज के ऊपर आ सकता है। लेकिन अब मान लीजिए अगर चाइना में रूल्स रिस्ट्रिक्शन चेंज हो गए और वहां पे eSIM अगर मेन स्ट्रीम अगर होने लगा, फिर तो यार मार्केट में आपको सिर्फ और सिर्फ eSIM वाले फोन देखने को मिलेंगे। ये चीज बहुत जल्दी आएगी, क्योंकि एक बार चाइनीज अगर इस चीज पे कूद गए फिर तो वो अपने हर प्रोडक्ट में डालते रहेंगे और कंपनीज जो रहती है टेलीकॉम ऑपरेटर्स वो भी इस चीज को सपोर्ट करते हैं। इवन बात की जाए तो कुछ समय पहले जो एयरटेल के सीईओ है उन्होंने भी बोला था कि यार eSIM के ऊपर जाना चाहिए, eSIM आपको बेटर सेफ्टी देते है, security देता है और उसमें स्वैपिंग जैसी प्रॉब्लम नहीं होती, और अगर आपका डिवाइस चोरी हो गया तो eSIM आसानी से उसे निकाल नहीं सकता है और काफी ज्यादा चांसेस है कि उसको वहां पे ट्रैक किया जा सकता है फोन को। तो कुछ एडवांटेजेस तो है eSIM के साथ। लेकिन बताओ प्रॉब्लम eSIM के साथ कब आती है? यार eSIM के साथ प्रॉब्लम तब आती है जब आप एक मोबाइल फोन switch करना चाहते हो। और मान लो कि आपने अभी एक iphone खरीदा है, आपको उसके अंदर eSIM करवाना है, तो चलो पहली बार तो आप स्टोर में जाके कर लोगे, लेकिन अब आप आईफोन्स को एंड्रॉइड में जाना चाहते हो तो वहां पे दिक्कत आ सकती है, आप eSIM वगैरह कैसे ट्रांसफर करते हो। और एक मोबाइल फोन से eSIM दूसरे के ट्रांसफर करना हर किसी की बात नहीं है, लेकिन थोड़ा सा ट्रिकी हो जाता है। दूसरी दिक्कत बताऊं क्या आती है eSIM के साथ? eSIM के साथ दिक्कत ये आती है कि मान लो आपका मोबाइल फोन डैमेज हो गया तब आप कैसे करोगे। इसके अलावा मान लो अगर आप जियो से eSIM यूज करते हो तो उससे आप परेशान हो, तो वहां पे अगर आपको एयरटेल में पोर्ट करना है तो आप एयरटेल में कैसे पोर्ट करोगे, ये भी एक सवाल है। और सिर्फ यहीं तक क्वेश्चन नहीं है, अगर आप मान लो बाहर गए और वहां पे आपके मोबाइल फोन को कुछ हो गया तो आप किस तरीके से काम करोगे। तो हाँ, मतलब eSIM देखने सुनने में तो अच्छा लगता है, लेकिन अभी भी जो प्रोसेस है बैक एंड में वो इतनी आसान नहीं है। पोर्ट करना या दूसरे नंबर पे शिफ्ट करना या फिर मोबाइल फोन को ही कंप्लीटली चेंज कर रहे हो आप, या बार बार मोबाइल फोन बदलते हो, तो उस कारण में एक एक्स्ट्रा और एक हेक्टिक प्रोसेस यहाँ पर हो जाता है जो यार रेगुलर SIM card के साथ नहीं है। इसलिए अभी भी इंडिया में जो लोग हैं वो रेगुलर SIM card को सपोर्ट करते हैं। और इसलिए मैं ये कह रहा हूँ कि शायद सिम कार्ड्स आने वाले समय में भी रहेंगे, बजट मिड रेंज में बहुत ज्यादा पॉपुलर होगा, लेकिन eSIM एक पर्टिकुलर प्राइस पॉइंट के बाद सब लोग eSIM के ऊपर ही जाएंगे। eSIM की जो टेक्नोलॉजी रहेगी ये आपकी बहुत ज्यादा दूसरे मोबाइल फोन्स में भी देखने को मिलेगी, और मोबाइल फोन्स के बाहर ये लैपटॉप्स जो आ रहे हैं आज के समय में जिनके अंदर फाइव जी कंपेटेबिलिटीज आ रही है, वहां पर भी smartwatches में तो ऑलरेडी eSIM धीरे धीरे मार्केट में अपनी जगह बना रही है। आईओटी डिवाइसेस हो गए, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हो गया, और जो दूसरे वेयरेबल डिवाइसेस आएंगे, फॉर एग्जांपल हेडसेट्स आ रहे हैं, किसी के स्मार्ट ग्लासेस आ रहे हैं, इनके अंदर भी eSIM की टेक्नोलॉजी बिल्ड की जा सकती है। तो ये भी कुछ एडवांटेज है। कहने का मतलब है कि हर एक चीज के पॉजिटिव और नेगेटिव चीजें दोनों होती है, और eSIM एक ऐसी चीज है जिसकी हमने पॉजिटिव भी देखे, नेगेटिव भी देखे, लेकिन फिर भी जो एग्जैक्टली में मार्केट में पुश मिलता है किसी टेक्नोलॉजी को, वो मिलता है मार्केट अडॉप्शन से, वो हुआ है यहाँ पे। और यहाँ पे जो कंपनी, जो ब्रांड, जो प्रोडक्ट्स बनाती है उनसे भी, यानी कि मोबाइल फोन में eSIM का एक पुश मिलना शुरू हो चुका है, और यहाँ पर जो टेलीकॉम ऑपरेटर है वो भी eSIM को यहाँ पे और पुश कर रहे हैं। अब देखने वाली बात है कि आने वाले समय में eSIM का यहाँ पे फ्यूचर क्या रहता है। देखो 2030 तक तो प्रेडिक्ट किया जा रहा है 75% डिवाइसेस eSIM के साथ होंगे, लेकिन इससे ज्यादा भी हो सकते हैं, इससे कम भी हो सकते हैं, और ये डिपेंड करेगा कि आप लोगों की प्रेफरेंस क्या रहेगी। तो यही सवाल है जाते आते, आप लोग अभी के समय में क्या प्रेफर करोगे, SIM card या eSIM? नीचे कमेंट में बताओ। और हाँ, वीडियो में कुछ भी नया सीखा हो, नया जाना हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you बने रहने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.